वेल्कम तो सूपर शोओ वेल्कम तो आज के हमारे केस्ट है मिश्टर नवनकुमार जो एक भड़त हुए शायर है जो रहत इंदोरी की जंगा आने वाले टाइम बे ले लेंगे तो चलिए मिश्टर नवनकुमार से कुछ सवाल कर देते हैं और उनकी को स्जायरी सून देते हैं तो आज बदबनकुमार जी आपने शायरी का दोर का शडू किया था हमें बताना चाहेंगे यहां से तो मैं बदपन से बहुत सारे किताबे पढ़ा करता था मैं सुना भी करता था कापी अच्छा लगता था पढ़ता था और खाली टैम में अपना मन किया तो लिख दिये जो मन में आया तो फिर मतलब आपका कहने का मतलब है कि आपने शाहिरी कम से कम भी 7-8 साल हो चुकिए आपको लिखते हो गए अलगबग हाँ हो सकता है 12-13 साल हो गया मान दीजिए अप अच्छा तो फिर आप शाहिरी के आइडियास कहां से लेके आते हैं मैंने गूल में कई चिज को पढ़ते रहता हूं मैं कई किताबे पढ़ा रा कई लेको का की लेकोको किताब मैंने पढ़ा फिर जैसे की हडै गूल जार सहब है उनका पता होगा उनको मैं कभी कभ bol में पढ़ना सिखा मन्दब ऐसे दूर कहीं से तो आप सबसे ज्यादा ऐसको करते हैं कि अपका पर्टिकुलर शायर हो कि आप उसको फोलो करते हैं, तो वह उस चाहिड का नाम अगर जो आप उमें बताना चाहें मुझार को ही करेंगे कि कि मुझार है बहुत जादे वो तो फिल्म डारेक्टर भी आपको पता होना चाहिए तो इसे मैं सिखता हूं और उनके ही साही में ज्यादा पढ़ता हूं तो आपको सबसे अच्छा टॉपिक कौन सा लगता है कि आपको सबसे अच्छा टॉपिक कौन सा लगता हूं ज्यादा तर मैं नेचर के उपर लिखता हूं बाहर के दिखावती दुनिया से बच करके अगर हम आते हैं नेचर में तो फिर आपने का कि आप नेचर की तरफ जाजा आकर शीद आपका मेंड टॉपिक जो शाहरी का है वो नेचर है तो नेचर के लिए कुछ शाहरी आपकर जो सुनाना चाहें तुम हाँ बिल्कुल सुना सकते हैं आपको कुछ आई तो मैं आपको एक साहरी सुनाना चाहता हूं जो नेचर और ऐसे जक्तित में भी रिलेटेर रखता है आपको अच्छा लगे हैं मुझे बारिश के मौसम में हाथों में छत्री नहीं तेरा हाथ चाहिए बस ऐसी एक मुलाकात स को और कोई एक और मैं सुनाना चाहता हूं मौसम के ऑपर यह कि बारिश के मौसम में तुमसे मुलाकात कहां होती है जब से दूर हुए है अब तुमसे बात कहां होती है बहुत को, बारिश का मोसम चल रहा है और असब अधिया है बाढ़ आ रही है और आप पिलकुल रिष्को लेकर इतनी शायरी लिख रहे हैं बहुत को, बहुत को अच्छा तो हमारा अगला सवाल आपसी हमारा अगला सवाल आपसी है कि तो इसा है, कि हाली रहते हैं तो हमें लगता है कि हम खाली रहते हैं, अपनी तरफ से लिखिये तो यही है मेरा इंसिप्रेशन अपने आप खुछ से जागरित होना है तो मैं खुछ को मोटिवेट करते रहता हूं कभी भी कुछ काम करने के लिए कुछ और शाहिनी जो आप हमें सुनाना चाहें हां एक और मैं सुनाना चाहता हूं तो बिल्कुल आपके लिए भी और हमारी लिए भी है लिकर दिखर जाए ऐसा आसी खंब नहीं मैंने कहा था ना इतना तेरे प्यार में दम नहीं और और कोई हाँ एक लास में आपको बताना चाहता हूं उनके लिए है जो देखना चाहें सुनना चाहें तू खुस रहा है सड़ा ये दुआ है हमारी मैं आयना हूँ मुझे तूटने की यादा थे वावा वावा वाव खौबों में कोई हो ना हो निगाहों में कोई जरूर होता है सपनों में कोई हो यादों में जरूर होता है वावा कमाल की शायरी तो हमारे दो सवालां तूमें यह रहेंगे आप शायरी जो लिखते हैं वो दिल से लिखते हैं कि दिमाग से लिखते हैं लेखिए हम तो चलते तो मतलब आपको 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 आपक इस बारे मैं आप कुछ गहना चाहेंगे? इसलिए क्या है? कि मनुसरे तो समज नहीं पायंगे दूसरी बातों को क्योंकि उनके भाबनायों को वह समझ नहीं पायंगे लूज ऑगोमा और काज़ ही एक उसका मित्र है जो टीजिघन गया डी वह सबुस्थे करें तो बहुत कुप हमें उमीद है आपको हमारी से बात्चीत करना बहुत अच्छा लगा होगा थैंकि सो मच फोर कमीन आवर्शो हमें उमीद है आप एक आने वाले समय में को बढ़ते हुए शायर निकल के आएंगे आपका नाम बड़े बड़े अक्षर बे लिखाओगा थैंकि सो मच